हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BHIC 133 के एक महत्वपूर्ण वीडियो में, क्योंकि यह वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से आपकी तैयारी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको लगता है कि एग्ज़ाम नज़दीक है और आपकी तैयारी उतनी बेहतर नहीं है जितनी होनी चाहिए, या फिर आपको लगता है कि पास करना भी मुश्किल है, तो मात्र यह वीडियो देखिए। यकीन मानिए मात्र इस वीडियो से कम से कम आप 40 नंबर के प्रश्न को हल करना मात्र 10 मिनट के अंदर ही सीख जाएंगे और उसका उत्तर भी आसानी से आप समझ पाएंगे। तो देखिए, अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं, अगर आप मेन टॉपिक को पढ़ना और समझना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां जा कर के आप उन महत्वपूर्ण टॉपिक को सुन के, उन प्रश्नों को सुन के उसके उत्तर को समझ सकते हैं। उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पे उत्तर के रूप में मैंने वीडियो बना दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां जाके वह वीडियो देख सकते हैं। फिर भी मैं आपसे यही कहूँगा कि यह वीडियो देख लें, इसके बाद ही आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए महत्वपूर्ण प्रश्नों और टॉपिक के वीडियो को आप देखें, ताकि एग्जाम के लिए आप अच्छा प्रिपरेशन कर पाएँ। पर उससे पहले यह वीडियो देखिए। देखिए, अगर लगता है कि आपकी तैयारी अब तक अच्छी नहीं है तो आप ध्यान दीजिए, इस समय आप इकाई सात पे हैं और यहाँ ध्यान दीजिए मेन मेन टॉपिक किस तरह से प्रश्न बन के आपके सामने आएंगे। अगर आपको लगता है आपने कुछ नहीं पढ़ा है और एक घंटे के अंदर कैसे आप तीस नंबर की तैयारी कर सकते हैं, आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। देखिए, जैसे यहाँ दिया हुआ है 7.4, देखिए दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन। तो आपको एग्जाम में दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन को उजागर करने के लिए उसे विस्तृत रूप से बताने के आधार पे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो दिल्ली सल्तनत के अधीन जो केंद्रीय प्रशासन है उसके लिए मात्र आप ये जो पॉइंट दिए गए हैं, जैसे सुल्तान है, विजारत होते हैं, दीवान अर्ज होते हैं, अन्य विभाग होते हैं, दास और कारखाने होते हैं, ये सब क्या है, दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन है। तो आप जब भी इस प्रकार के प्रश्न आए और आपको उत्तर लिखना हो तो पॉइंट वाइज पॉइंट लिखिए। पहले नंबर पे सुल्तान, फिर सुल्तान के विषय में थोड़ा बहुत डिस्क्राइब कर दीजिए, फिर केंद्रीय अधीन प्रशासन के रूप में विजारत दूसरा पॉइंट लिखिए, तीसरे में दीवान अर्ज लिखिए, चौथे में अन्य विभाग, पांचवें में दास और कारखाने, फिर इसके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिए। इससे क्या होगा, जब आप पॉइंट वाइज उत्तर देंगे तो आपको नंबर अधिक मिलेगा, क्योंकि जो एग्जामिनर जो कॉपी आपके चेक कर रहे होते हैं उनके पास इतना समय नहीं होता कि वो सभी विद्यार्थियों के उत्तर को पूरे रूप से पढ़ें, एक एक उत्तर को कंप्लीट रूप से पढ़ें। वे सिर्फ आपके पॉइंट देखते हैं कि आपने केंद्रीय प्रशासन के अधीन किन किन को दर्शाया है। तो आपने सुल्तान को बता दिया कि विजारत होते हैं जी, दीवान अर्ज होते हैं, अनुविभाग, दास और कारखाने होते हैं, ये सब दिल्ली सल्तनत के केंद्रीय प्रशासन के अधीन है। यही केंद्रीय प्रशासन है दिल्ली सल्तनत का। तो उसने देख लिया कि इन्हें मालूम है कि दिल्ली सल्तनत के अधीन कौन कौन से प्रशासन के विभाग होते हैं।
तो बस आपको इतना देख के ही आपको इस प्रश्न के हुए उत्तर के रूप में सही मानते हुए आपको नंबर दे देते हैं। आप इसके बारे में जितना अधिक लिख सकते हैं लिखिए, वो आपके ऊपर डिपेंड है, लेकिन एग्जामिनर यह जानना चाहता है कि आपको दिल्ली, दिल्ली सल्तनत के अंदर केंद्रीय प्रशासन कौन-कौन से ये पता है या नहीं। उसे मालूम चल गया कि आपने पॉइंट वाइज लिख दिया कि दिल्ली सल्तनत में सुल्तान, विजारत, दीवान अर्ज, अन्न विभाग, दासर कारखाने, ये सब केंद्रीय प्रशासन के रूप में है। तो वो समझ गया कि आपको इस प्रश्न का उत्तर आता है, तो आपको वह नंबर दे देगा। बाकी ये लिखने के बाद थोड़ा थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिए, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए, आपको आसानी से याद हो जाएगा। आपको सिर्फ ये याद करना है, ये पांच टॉपिक याद करना है। दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन, सुल्तान, विजारत, दीवान अर्ज, अन्न विभाग, दास और कारखाने, ये होते हैं केंद्रीय प्रशासन, प्रशासन थे दिल्ली सल्तनत के। इतना याद हो गया, आपका एक प्रश्न कंप्लीट हो गया। इसी पे किसी न किसी रूप में घुमा फिरा करके दो से तीन प्रश्न इसके ऊपर बन सकते हैं। अगर आपने सिर्फ ये याद कर लिया तो उन सभी प्रश्नों के उत्तर आप आसानी से दे पाएंगे। इसके बाद देखिए किस प्रकार से प्रश्न आपको अगला इसी इकाई के अंदर से आ सकता है कि मुगलों के अधीन केंद्रीय प्रशासन, ये क्या था? दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन। अब मुगल के अधीन जो केंद्रीय प्रशासन है उनके बारे में आपसे पूछ सकता है। इसके बारे में पूछ सकता है कि जो सम्राट है, सम्राट के बताइए सम्राट का क्या कार्य था, मुगल, अ, मुगल, अ, के जो अधीन ये केंद्रीय प्रशासक थे सम्राट, इनका क्या कार्य था। तो आप जब मुगल के अधीन केंद्रीय प्रशासन को पढ़ लेंगे तो आप इसे ध्यान रखिए, तो इन जो भी है, जैसे सम्राट हो गया, वकील व और वजीर हो गया, दीवान कुल हो गया, मीर बख्शी हो गया, मीर समा हो गया, सदर उस सुदूर हो गया, ये सब क्या है, मुगल के अधीन जो केंद्रीय प्रशासन थे ये उनके नाम है, ये सारे विभाग थे। तो जब आपको मुगल के अधीन केंद्रीय प्रशासन के नाम याद हो जाएंगे तो एक सम्राट, दूसरा वकील और वजीर, तीसरा दीवान कुल, चौथा मीर बख्शी, पांचवा मीर समा, छठा सदर उस सुदूर, ये छः प्रशासन के नाम हैं जो मुगल के अधीन केंद्रीय प्रशासक के रूप में कार्य कर रहे थे। जब आपको ये नाम याद हो गए, इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा पढ़ लें और उसे विस्तृत रूप से वहाँ पे जाके अपने शब्दों में डिस्क्राइब कर दें। बस एग्जामिनर जो भी कॉपी चेक करेगा वह यह देखना चाहेगा कि आपको मुगल के अधीन जो केंद्रीय प्रशासन थे उनके नाम आपको पता है या नहीं। आपने लिख दिया जी सम्राट होते हैं, वकील वजीर होते हैं, दीवान कुल होते हैं, मीर बख्शी होते हैं, मीर समा होते हैं, सदर उस सुदूर होते हैं, इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा आपने लिख दिया। वो सिर्फ आपके मेन पॉइंट देखेगा उत्तर के और आपको नंबर देगा। इस प्रकार से आपके दूसरे प्रश्न भी कंप्लीट हो गया। वहीं देखिए मुगलों के अधीन प्रांतीय प्रशासन, आप ये पढ़ लें कितने प्रा-, प्रांतीय प्रशासन, एक प्रांतीय गवर्नर होते थे, एक दीवान होते थे, एक बख्शी होते थे, एक दरोगा डाक, गुप्तचर सेवा होते थे। ये आपको चार पॉइंट याद करने हैं जो मुगल के अधीन प्रांतीय प्रशासन के रूप में कार्य करते थे। कौन कौन से? प्रांतीय गवर्नर, दीवान, बख्शी, दरोगा डाक और गुप्तचर। इन्हें आप याद कर लें।
इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लें। अगर इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना करके पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके वीडियो देख के अपनी तैयारी आप बेहतर कर सकते हैं। इसके लिए ये हमारा तीसरा प्रश्न भी हो गया। इस ये मात्र तीन प्रश्न नहीं हुए, इस तीन टॉपिक हुए। तीन टॉपिक से आपको कई तरह के प्रश्न आ सकते हैं, लेकिन उत्तर आपका सब में यही सब आएगा, यही सब लिखना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद कर लीजिए, कम से कम समय में आपको ये पॉइंट आसानी से याद हो जाएंगे और इसी पॉइंट को वहाँ डिस्क्राइब कर दीजिएगा। तो इस तरीके से आप उत्तर लिख सकते हैं। जैसे मुगलों के अधीन स्थानीय प्रशासन, तो मुगल के स्थानीय प्रशासन कौन कौन से? सरकार थे, परगना प्रशासन था, थाना एवं थानादार था। तो ये तीन पॉइंट है, क्यों नहीं याद रहेगा? मुगल के अधीन स्थानीय प्रशासन, सरकार, परगना प्रशासन, थाना एवं थानेदार, ये तीन पॉइंट हो गए मुगल के अधीन स्थानीय प्रशासन। इसे याद कर लीजिए, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लीजिए और वहाँ जब प्रश्न इसके ऊपर आए तो इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दीजिए। एग्जामिनर जो कॉपी चेक करेगा वो क्या देखेगा कि आपको यह पता है कि नहीं कि स्थानीय प्रशासन मुगल के अधीन कौन कौन से थे। तो आपने जैसे बता दिया जी सरकार थे, परगना था, थाना एवं थानेदार था, तो वो समझ गया कि आपको ये तो मालूम है कि कौन कौन से प्रशासन स्थानीय प्रशासन होते थे मुगल के अधीन। उसके बारे में थोड़ा सा आप डिस्क्राइब कर दीजिए, वो उतना नहीं पड़ेगा पर आपको डिस्क्राइब करना है क्योंकि उत्तर शब्दों में देने होते हैं ना, तीन सौ शब्दों में, चार सौ शब्दों में, दो सौ शब्दों में, इस प्रकार से आपको उत्तर देने होते हैं। तो ये सबका मिला के आप उत्तर कंप्लीट कर लीजिए। वहीं देखिए नगर क्या होता है, किला क्या होता है, बंदरगाह प्रशासन, ये सब क्या होते हैं। नगर, किला और बंदरगाह प्रशासन में कौन कौन से थे? कोतवाल थे, किलेदार थे, बंदरगाह प्रशासन। नगर में कौन होते थे? कोतवाल। किला में कौन होते थे? किलेदार। बंदरगाह प्रशासन में कौन होते थे? बंदरगाह प्रशासन। इनको आप याद कर लीजिए, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए और इस पर अगर प्रश्न आता है तो थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दीजिए, वो भी अपने शब्दों में, ठीक है। सेम किताबों, किताब वाले शब्दों में नहीं डिस्क्राइब करना है, आपको अपने शब्दों में डिस्क्राइब करना है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि नगर में कोतवाल प्रशासन होते थे, किला के लिए किलेदार प्रशासन होते थे, बंदरगाह पे बंदरगाह प्रशासन होते थे। उनके कार्य पढ़ लीजिए, थोड़े तो वो बहुत अगर प्रश्न आता है तो उसको थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिए। इसी प्रकार से आप देखिए अगले टॉपिक को, तो मुगल शासन की प्रकृति, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी आप जो भी आपको मैंने इस वीडियो में बताया है इस सारे पॉइंट को याद कर लीजिए। सिर्फ इतना जो आपको यहाँ वीडियो में दिख रहा है ना मात्र ये पॉइंट कि मुगल के अधीन केंद्रीय प्रशासन, मुगलों के अधीन प्रांतीय प्रशासन कौन कौन से थे, ये चार पाँच जो हैं ये याद कर लीजिए। मुगल के अधीन स्थानीय प्रशासन कौन कौन से थे, सरकार, परगना प्रशासन, थाना और थानेदार, ये याद कर लीजिए। नगर किला और बंदरगाह प्रशासन कौन कौन से थे, नगर के लिए कोतवाल, किले के लिए किलेदार, बंदरगाह प्रशासन के लिए बंदरगाह प्रशासन, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए और इसके ऊपर प्रश्न आए तो वहाँ उत्तर दे दीजिए। तो इस तरह मात्र इस एक टॉपिक से कम से कम आपके तीस नंबर के क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। तो इसे आप याद कर लीजिए। याद क्या करना है, इसे मात्र याद कीजिए, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए ताकि वहाँ जाके अपने शब्दों में उसको डिस्क्राइब करके जितने उत्तर शब्दों में उत्तर देने होते हैं उतने शब्द पुरा दें आप।
इसके साथ ही अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सारे महत्वपूर्ण टॉपिक जिस पे प्रश्न आते हैं एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक को विस्तृत रूप से पढ़ाया समझाया गया है। तो जाके वीडियो देखिए और एग्जाम की तैयारी करें। बहुत से बहुत कम समय में आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है। तो ऐसी।